इंट्रीगल की exercise 7.11 का question no.8 हम इस वीडियो में करेंगा by using the properties of definite integral evaluate the integral of log 1 plus 10x और यहां lower limit जो है वो 0 है और upper limit 5 by 4 है तो सबसे पहले हम आरे को जो given integral है definite integral दिया हुआ उसको high equal ले ले लेना है और यहां पर fx का जो 0 to a limit रखके integration होता है वो f a minus x में change हो जाता है उस limit को हमने यहां use करना है तो यहां a जो है वो है 5 by 4 तो उसको use करना है यानके जहां जहां x है वहां पर 5 by 4 minus x हो जाएगा तो उसको हम यहां पर apply कर देते हैं तो यह हो गया log और यहां पर 1 plus 10 और इदर a की जगा 5 by 4 हो गया और minus x यानके 5 by 4 minus x हो गय हमने यूज किया है वो हमने यहां पर mention कर दिया 0 to a fx का जो integration करना है वो limit हुआ ही रहेगी 0 to a और यह हो जाएगा f a minus x तो यहां पर हम देख रहे हैं कि जो 10 pi by 4 minus x है इसको expand कर देना है हमारे को अगले step में तो यहां पर यह जो हो गया 1 और यह plus में 10 pi by 4 minus 10 x जो यहां पर 10 a minus b वाला formula लगे 10 a minus 10 b upon में 1 plus 10 a 10 b और a क्या है यहां पर pi by 4 और b क्या है x तो यह हो गया 10 pi by 4 minus 10 x upon में 1 plus 10 pi by 4 into 10 x तो अब यहां पर 10 pi by 4 क्या होता है 1 के equal होता है तो उसकी value हम रख देंगे और आगे देखेंगे question काफी simple हो गया है तो यहां पर यह हो गया 1 minus में 10 x यहां पर हो जाएगा और यह हो गया नीचे 1 plus में 10 x अब 1 plus 10 x को जो है हम क्या ले लेंगे LC हम ले लेंगे next step में तो यह हो गया यहां पर 0 to pi by 4 और यह हो गया log और हमने यहां पर LC हम लिया 1 plus 10 x तो यहां गया 1 plus 10 x और 1 minus 10 x तो 10 x 10 x जो हैं दोनों अलग-लग sign के हैं तो यह तो cancel हो जाएंगे और 1 और plus 1 2 हो जाएंगे तो यह हमारा अगला step होगा 0 to pi by 4 और log यहां हो गया 1 plus 1 इधर हो गया 2 और नीचे आ गया 1 plus 10 x अब इसे हम log a upon b वाले तरीके जो को लेंगे तो log a minus log b हो जाएगा तो यहां a क्या है 2 और b क्या है 1 plus 10 x तो यह हो log 2 और इधर log 2 का अलग से इसका integration करतेंगे और जो नीचे था denominator 1 plus 10 x वह हो जाएगा log 1 plus 10 x लेकिन नीचे वाला है वह minus का हो गया क्योंकि log a minus log b होता है तो b यहां पर क्या है 1 plus 10 x लेकि minus का sign बाहर आ गया अब log 2 तो constant है बाहर आ जाएगा यहांके हमारे को सिरफ 1 को integrate करना है तो 1 का integration हमारे को करना है और इसलिए इसको इस तरह से हमने लिख दिया और यहां पर जो है जो log 1 plus 10 x जो है 0 टो पाई बाई 4 यह i के equal था तो इसको यहां i लिख दिया तो यह i minus का left side जागे 2i हो गया 2i is equal to log 2 और इधर x पाई बाई 4 जीरो हो तो इधर x की value पाई बाई 4 रखेंगे तो पाई बाई 4 minus 0 हो जाएगा तो यह हो जाएगा पाई बाई 4 log 2 तो 2i is equal to पाई बाई 4 by log 2 हो गया तो हमारे पास i जो होगा वह हो जाएगा पाई बाई 8 log 2 तो यह हमारे पास आंसर आगया उमीद है यह question आपको अच्छे समझ में आ गया होगा इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्काइब करें और बैल ऐकन जूर दभादें झाल